सोदरा सोदरी मनो लगो मातो मुथो लगो ना नवस्कारम भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष स्रिमान जेपी नड़ाजी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सदस्देगान भाजपास आसिद राज्यों के मुख्य मंत्री उपमख्य मंत्री तेलांगना भीजेपी के अध्यक्ष बंडिस संजे कुमार भाजपा के अन्य वरिष्ट फदादी कारिगान सांसत विधाय गण अन्य मानुभा और तेलांगना के मेरे प्यारे भाईयों और बेहनों आज ऐसा लग रहा है कि जैसे पूरे तेलांगना कास ने यहाँ इस मैदान में ही सिमट आया है तेलांगना के अलग अलग जीलों से आप यहाँ इतनी बड़ी संख्या में आये इस स्नेह के लिए इस आशिरवाद के लिए मैं तेलांगना का अभिनंदन करता हूँ तेलांगना की धर्ति को वंदन करता हूँ भाई और बहनों आप सभी लोगों के इस ने को ध्यान में रखते हुए ही हमने इस बार भाजबा की राष्टिय कारकारिनी की बैटाख हैद्राबाद में कराने का फैसला किया था बीते दो दिनों से यहां देश भर से भाजबा के प्रतिनिदी अलग अलग राज्जों के मुखमंत्री आपके इस प्यार को इस ने को अनुभव कर रहे हैं जिस तरह हैद्राबाद शहर हर टैलेंट की उमीदों को नई उडान देता है वैसे ही भाजबा भी देश की आशाओं अपेशाओं को अपुरा करने के लिए दिन रात महनत कर रही है इसलिए आज जब हम 21 सदी के समर्थ ससक्त आत्म निर्भर भारत के रोड मैप पर काम कर रहे हैं तब हैद्राबाद में हुए भाजबा के इस मंथन का विशेष्ट महत्व है साथियों तेलंगणा के लोग पूरी दुनिया में कड़ी महनत और देश के विकास के पती समर्पन के लिए जाने जाते हैं तेलंगणा में कला कौशल करमड का भरपूर है तेलंगणा प्राचिंता और पराक्रम की पुन्य स्थली है यहां बद्रा चलम में स्री राम से लेकर यादाद्री में स्री नर्थिमा तक आलंपूर में जोगु लांबा से लेकर वरंगल में भद्रकाली तक इस पवित्र भूमे से इश्वरी आशिरवाद हमारे भारत पर अविरल बरस्ते हैं विश्व प्रसिद्धर रामप्पा मंदीर से लेकर अजभूत काग्तिय तोरणम तक तेलंगना का आर्ट और आर्किटेक्चर हमें गवरव से भर देता है प्रताप रुद्र से राणी रुद्रमा देवी और कुमरम भीम तक तेलंगना की इस वीर भूवी के शोर्य और बलिदान की गासाए अकुल्निया है बद्रा चलम रांदासु से लेकर पालकुरी की सोमना तक यहां के काव्य का माधूरिया यहां के साहित के संदरिया पूरे भारत के लिए अमुल्य निदी है इस धर्दी की यह आस्था यह स्रद्धा और यह विरासत हमें जन जन की सेवा के लिए समर्पन की उर्जा देती है इसलिए साथ्यों ऐसे तेलंगरा का विकास चोथ तरफा विकास भारतिय जनता पार्टी की पहली प्रात्विकताओं में से एक है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र पर चलते हुए हम तेलंगरा के विकास पर निरंतर प्रयास कर रहे हैं बाई और बेनों बीते आठ वर्षों में हमने हर भारतिय के जीवन में सकानात्मक परिवर्शन लाने का प्रयास किया है देश वासियों का जीवन कैसे आसान हो विकास का लाप कैसे हर व्यक्ति हर शेत्र तक पहुँचे इसके लिए हमने निरंतर काम किया है बसकों तक जो बन्चीत रहे शोशित रहे उनको भी राष्टिय योजनाओं के माध्यम से हमने विकास में भागिदार बनाया है यही कारण है कि गरीब बलीत बन्चीत पिछडे आधिवासी सभी को आज लगता है कि भाजपा सरकार उनकी आवशक्ताओं और आकांचाओं दोनों की पूर्ति कर रही है देश की महलाओं हमारी बेहन बेक्यों को भी आज मैसूस हो रहा है कि उनका जीवन आसान हुआ है उनकी सुभीदा बड़ी है अब वो रास के विकास में अधिक योगदान दे सकती है साथियों बाजपा सरकार के इसी सेवा भाव का लाफ तेलंगणा के हर गरीब बलीद पिछडे आदिवासी मिडल क्लास परिवार को भी मिल रहा है कोरोना वैस्विक महमारी के दोरान जब सो साल का सबसे बड़ा संकट आया तो हमारी सरकार ने तेलंगणा के करोना वैक्सिन लगाई गई तेलंगणा के गरीबों को मुप्ट राशन हो तेजी से मुप्ट करोना वैक्सिन लगाई गई तेलंगणा के गरीबों को मुप्ट राशन हो गरीबों को मुप्ट इलाज हो बाजबा सरकार की नीतियों का लाप सभी को बीना भेद भाव मिल रहा है और सेवा भाव से मिल रहा है यही तो सबका साथ सबका विकास है इसी वज़े से आज देश के सामान्य नागरिक का बाजब पर इतना विस्वास है मुझे खुसी है कि तेलंगरा के लोगों का भी बाजबा पर ये विस्वास लगातार बढ़ रहा है जहां तक मेरी नजर पहुत रही है जोज से भरे नौजबान दिखाई दे रहे है आपका ये प्यार आपका ये उत्सा आज पुरे देश को पता चल रहा है 2019 के लोगसबा चुनाओ में बाजबा ने जितना जन समर्शन तेलंगरा में हासिल किया था उसमें निरंतर वृद्धी हो रही है 2019 के लोगसबा चुनाओ में भारतिये जन्ता बाज़ी को आपने भरपूर प्यार दिया भरपूर समर्शन दिया मेरे प्यारे भाईयों बाजबा ने जितना समर्शन तेलंगरा में हासिल किया उसमें निरंतर वृद्धी होती रही है और ये वृद्धी ही भारतिये जन्ता पार्टी के प्रती आपके प्यार को दरसाती है आपके इस निरंतर प्यार बढ़ता रहा है निरंतर वृद्धी होती जा रही है वो हर चीज में दिखाई दे रही है ग्रेटर हैदराबाद के चुनाओं में इसकी एक और जलग हमने देखी जब भाजपा को अभुद्पुर्वत सभलता मिली देश के दूसरे राज्यों में हमने देखा है जहां जहां भाजपा की डबल इंजिन सरकार है उन राज्यों का विकास और जन्ता का विश्वाथ कई गुला बड़ा है यही आकांच्छा अब तेलंगना के लोगों की भी हैं तेलंगना के लोग लगातार बाजपा की डबल इंजिन सरकार के लिए जन्ता जागन खुद ही रास्ता पना रही है साथियों यहां बड़ी संख्या में हमारी माताए बहने आसिरवाद देने के लिए आई है साथियों आपका प्यार आपका उत्सा मैं भली भाती समझ सकता हूं साथियों हमारी सरकार ने महलाओ बहनों बेटियों की गरिमा उनके स्वास उनका जीवन आसान बनाने को सर्वोच्च प्रात्विक्ता दिया है स्वच्च भारत अभ्यान से तेलंगरा की लाखो गरी मातों बेटियों को सम्मान का जीवन मिला उजवला योजना से मिले मुक्त गैस कनेक्शन से तेलंगरा की लाखो गरी बेटियों को दूए से मुक्ति मिली है मास्त्रुत्व के समय ओसन से लेकर टिका करां तकी सुविदाओं को हमने तेलंगना के गाउं गाउं तक पहुँचाया है हर लाभारती तक पहुँचाया है इसी का परणाब है कि आज बेहनों और बेटियों का स्वास भी सुदर रहा है और उनके जीवन पर संकट भी कम हुआ है बारत में पहली बार पुरुषों की तुल्ला में मैलाओं की संख्या अधिक हुई है भाई और बेनों हम इसी किवीश्वी सदी में देश की नारी शक्ति को रास्त शक्ति बनाने का इमानदार प्यास कर रहे है हाली में आई एक रिपोर्ट के मुताबिक बैंकों में जमा दनराशी में महिलाओं की हिस्सेदारी तेगी से पढ़ रही है ग्रामीन महिलाओं के मामले में यह आंकड़ा और भी ज़्यादा है सरवे बताते हैं कि आज हमारी बेहनों की संपत्ति में हिस्सेदारी भी बढ़ी है और परिवार के आर्थिक फैंसलों में पूछ भी बढ़ रही है यह इसलिए संपव हो रहा है क्योंकि हमने बेहनों को बैंकिंग से जोड़ा देश की अर्थ बवस्ता में बेटियों की सीजी सक्रिय भागिदारी को प्रुशाहित किया कि आपके प्यार के लिए मैं आपका अभिनंदन करता हूं धन्यवास करता हूं साथियों जंदन योजना के तहट पूरे देश में 45 करोर बैंक खाते खुले गए जिस मैंसे एक करोर से जय्दा जंदन करतेते तेलंगना में खुले हैं इन जंदन खातो में 55 % से खाते महिलाओं के हैं इसी तरह जो मुद्रा लोन दिये गए उसमेंसे दो किहाइत से अधिक लोन महिलाओं को दिये गए हैं स्टेंड अप इंडिया के तहट दिये गए लोन में से 80% महिलाओं को दिया गया है यहां तक की रेड़ी ठेले पट्री वाले देश के लाखों साथियों को भी केंद्र सरकार ने बैंकों से जोड़ा है पी-एम स्वनिदी योजना के तहट तेलंगिना में के भी हजारों साथियों को मदद मिली है भाई और बैनों तेलंगिना भारत में रीसर्ट और इनोवेशन का भी एक बड़ा केंद्र है कोरोना काल में वेक्सिन को लेकर दूसरे साजों सामान को लेकर जो काम यहां हुआ है उसने पूरी दुनिया में करोडों जीवन बचाने में मदद की है बीते आठ वर्सों से केंद्र सरकार इस एको सिस्टिम को सदकता करने के लिए बड़े स्टर पर प्रयास कर रही है हाइदराबाद में आदूनिक साइंस सिटी बनाने के लिए भी बाजपाद सरकार गंबीर प्रयास कर रही है कुछ समय पहले नेशनल एनिमल रिसोर्ट फेजिलिटी पर बायो मेडिकल रिसर्ट जैसा आदूनिक रिसर्ट सेंटर हाइदराबाद में तयार हो चुका है साथियों भाजपाद सरकार सिर्फ टेक्नोलोजी और इन्योवेशन के लिए परिवारों के बेटे बेटियों के प्रतिवा को भी पोच्छान दे रही है नई रास्तिय सिख्छानीती में हमने थानिय भाता में पढ़ाई को प्रत्पिक्ता दी है अब आप ही बताईए जब तेलुगों में टेक्नोलोजी और मेडिकल की पढ़ाई होगी तो तेलंगणा के गावों की गरीब परिवार के माताओं के सपने सच हो करके रहेंगे की नहीं रहेंगे इससे आत्म निर्भर भारत के निर्माण के लिए टैलेंड का पूल बड़ा होगा या नहीं होगा भाई यर्बहनों आत्म निर्भर भारत अभ्यान को रामा गुन्नम खाजकार खाना भी ससक्त कर रहा है आप सभी ये जानते हैं कि बीते दसकों में देश के जो अनेक खाजकार खाने बंद हुए थे उन मेंसे ये भी एक था 2015 में हमने इसको फिर से चालू करने के लिए काम शुरू किया लगवख साथे च्छे हजार करोंप्य का निवेश किया अब यहाँ फर्टिलाइजर का उत्मादन शुरू हो चुका है बहुत जल्द इसको भी रास के लिए समर्पित कर दिया जाएगा ये तेलंगरा के किसानों के लिए बारत के किसानों के लिए कितनी बड़ी सुविदा है इसका आप अंदाज लगा सकते हैं इसे खाक पर हमारी विदेशी निरपरता कम हो जाएगी भाई और भेनों हमारा निरंतर प्रयास है कि तेलंगना के किसानों का जिवन आसार हो उनको अपनी उपच का अधिक से अधिक लाब मिले तेलंगना में पानी से जुड़े लगबग 35,000 करूर पे से अधिक के पाँच बड़े प्रोजेक्ट पर केंदर सरकार काम कर रही है बीते च्छे सालों में केंदर सरकार ने तेलंगना के धान किसानों से लगबग एक लाग करूर रुप्य का धान खरीदा है धान किसानों को लागत का देड़ गुणा पैसा भी दिया है इस बार भी दान की MSP में 80 रुपिये की वृद्धिकर उसे 2000 रुपिये प्रति क्विंटरल से जादा कर दिया गया है बाई और बैनों खेती हो या उद्ध्योग हर सेक्टर के विकास के लिए आदुनिक इंफ्रास्टर बहुत आवश्चक है तेलंगेना का गाह हो या शहर आदुनिक कलेक्टिविटी इंफ्रास्टर के लिए बाजपा के नेच्वत्वाली केंदर सरकार अभुत्पुर्वक काम करकर रही है हाइद्राबाद में यातायात और सुदम बनाने के लिए केंदर सरकार पंदरा सो करोड रुप्य की लागत से चार और छे लेन के कई फाय ओवार और एलिवेटेड कोरिडर बना रही है इस हाइटेक सिटी में जाम की परेशानी कम करने के लिए केंदर सरकार तिन सो पचास किलोमेटर परीगी की रीजिनल रिंग रोड भी बनाने जा रही है भाई और भेनों हमारा प्रयास है कि तेलंगना के कौने कौने तक बहत्रिन कनेक्टिविटी पहुँचे पिछले आठ वर्षों में तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई दो गुणी हो चुकी है दो हजार चौदा में तेलंगना राज्यमें लगबाग पचीस सो किलोमेटर के नेशनल हाइवे थे आज पाथ हजार किलोमेटर लंबा नेटवर्क है शहर ही नहीं गामों को भी नेशनल हाइवे से जोडते हुए दो हजार साथ सो किलोमेटर से दिक्की सडके बनाई जा चुकी है पी-एम ग्रामिन्ट सरक योजरा के तीसरे फेक के तहट लगबग डाई हजार किलोमेटर की नई सडकों के लिए भी एक हजार साथ सो करोड रुपे से दोख स्विकृत किये गए है इसी प्रकार रेलवे में भी बीते आठ वर्षों में तेलंगना के लिए 31,000 करोड रुपे से दिक्के प्रोजेक स्विकृत किये गए हैं लगबग एक सो असी किलोमेटर की नई रेल लाइन तेलंगना में बिशाई जा चुकी है साथियों आत्म दिर्भरता की बात आती है तो मैंने हमेशा फाइव एप की बात की है फार्म टू फाइबर फाइबर टू फैक्टरी फैक्टरी टू फैशन और फैशन टू फ़रेंड ये बात मैं कह रहा हूँ इसी सोच के तहट हमने तय किया कि टेक्स्ट्राइल में देश के एक्पोर्ट को बढाने के लिए हम देश में साथ मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क बनाएंगे टेक्स्ट्राइल पार्क जब लगता है तो किसान को भी फाइदा होता है मद्जूर को भी काम मिलता है व्यापार कारोबार भी फलता फुलता है इन मैंसे एक मेगा टेक्स्टाइल पार्क का निर्मान तेलंगना में भी होने वाला है ये टेक्स्टाइल पार्क यहां बन जाएगा तो तेलंगना के किसानों को तो लाब हो गाई जहां हजारों नव जबानों के लिए रोजगार के नए अवसर बनेंगे साथियों हैद्राबाद देश की आत्मनिर भरता का देश के आत्म इस्वात का प्रमूख सेंटर है तेलंगना के दूसरे शहरों और गावों में भी असीम सामरत है यहां के खेतों में यहां के किसानों के पास देश और दुनिया को देने के लिए बहुत कुछ है यहां प्रकृते ने भी कोई कमी नहीं रखी है मैं आपको भी स्वात दिलाता हूँ कि जब तेलंगना में बाजपा की डबल इंजिल सरकार बनेगी तो तेलंगना के शहर तेलंगना के हर गाओ विकास के लिए यहां और तेजी से काब होगा हमें सबको पोजिटिविटी से जोडना है सबको विकास से जोडना है तेलंगना के विकास की गति को हमें और तेज करना है सबका प्रयास से ही हम तेलंगना को विकास के नए सिखर पर ले जा सकते हैं मेरे प्यारे तिलंगना के भाईयों बेहनों विजेश कर मेरी माता बेहने विजेश करके मेरे जोश से फरे नौजवान आप इतनी बड़ी संख्या में हम सब को आशिरवात देने के लिए आए हैं इसलिए मैं रदय से तिलंगना बाद्शियों का नमन करके बिननन करता हूँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की दोनों मुठी उपर करके बोलिए भारत माता की ऐह भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद